सब्सक्राइब कीजिए ब्रिश एस्पेशल को और दवाईए इस बेल आइकन को ताकि ऐसे ही ज्यान बर्धक वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके ब्रिशब रासी वालों का आजी का रासी फल यानी की 11 जुलाई 2020 का रासी फल तो नमस्कार मित्रों आईए आजी के वीडियो की सुरुआत करते हैं और जानते हैं पूरे बिस्तार से कि आजी का दिन आपके लिए कैसा बीतेगा आजी के दिन आपके जीबन में क्या-क्या बदलाब होगा क्या-क्या पडिवर्तन होगा इस बीडियो के लास्ट में आपके आजी के दिन का सुभ रंग, सुभ अंक और उपाई है तो आप उसे भी देखें, सुनें और आजी माने का प्रियास करें तो अब हम आगे बढ़ते हैं सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके धन संपती के बारे में मित्रों पैसों के दृष्टी कौन से आजी का दिन आपके लिए शामानी रहेगा आजी के दिन आपके शामने में पैसे कमाने का जो भी मौका आए तो उस मौके को आपको गबाना बिलकुल भी नहीं है अने था आने वाले वक्त में आपको पैसों की शमस्या का सामना करना पड़ेगा इसके बाद है आपका घर पड़िवार मित्रों पाड़िबारिक जीबन के दृष्टी कौन से आपका शम है अच्छा बीतने वाला है आज से पहले अगर आपके घर पड़िवार में किसी बिक्ती के शाथ आपका शम्बंध कमजोर हो गया था खराब हो गया था तो आज के अपने शम्बंध को आप मजबूत करने का प्रयास करें इसके बाद है आपका प्रेम शम्बंध है तो प्रेम शम्बंध के दृष्टी कौन से आपका शम है सामान्य से थोरा सा नीचे है आज के दिन रूमैंस के दृष्टी कौन से आपका शम है आपका शाथ नहीं देगा रूमेंस के द्रिष्टी कौन से आज का दिन आपके लिए बोहत जयाता जटिल रहेगा इस बात को आप याद रखें इसके बाद है आपका कामकाज मित्रों कामकाज के दृष्टी कौन से आपका शमय सामाणने से थोरा सा बिहतर थोरा सा अच्छा रहने वाला है आज के दिन अपने कामकाज में आप शमय का दुरूपयोग बिलकुल भी न करें आपके शामने जो भी काम हो तो उस काम को बड़े ही मेहनत से और इमानदारी के शाथ आप पूरा करने का प्रियास करें अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आने वाले वक्त में आपका कामकाज ज्यादा बहतर और ज्यादा शांदार हो जाएगा इसके बाद है आपका बैबाहिक जीवन मित्रों बैबाहिक जीवन के दृष्टी कोन से आपका शमय अच्छा नहीं बीतने वाला है आज के दिन किसी और बिक्ती की बातों को सुन कर अपने जीवन साथी के बाड़े में आप कुछ भी न बोलें अन्यता हो सकता है उन्हीं कारणों से आपके जीवन साथी के शाथ आपका नोक जोक हो जाए और आपका बैबाहिक जीवन खराब हो जाए इसके बाद है आपका स्वास्त मित्रों स्वास्त के दृष्टी कोन से आपका शमय अच्छा बीतने वाला ह आज के दिन आपके बोडी में उर्जा का अस्तर बहुत जयादा उंचा रहेगा और इस वजह से आपके शुआस्त में कही कोई पड़ेशानी कही कोई शमस्या नहीं होगा वैसे आप में से जो भी लोग नसापान करते हों तो आज के दिन आप नसापान बिलकुल भी न करे इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन किस उपाई को आज माने के बाद आपका शमय बहतर और शानदार होगा मित्रों उपाई बहुत ही ज्यादा शामानी है आज के दिन आप अशनान धियान करने के बाद हनुमान चालीसा का पाठ करें अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आने वाले वक्त में आपका शमय बहुत ही ज्यादा बिहतर और शांदार हो जाएगा इसके बाद बाद करते हैं कि आज के दिन आपके लिए सुभ रंग और सुभ अंक क्या है आज के दिन आपके लिए सुभ रंग है हरा और फिरोजी आज के दिन आपके लिए भाग्यशाली अंक है एक यनी की वन तो मित्रों यही था आपके आज के दिनकार आसी फल इस वीडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को आप हर जिगा सेयर कर दें धन्यवाद जेसी आराम